Question number one part two, जिसमें हमारे पास एक सिस्टम गिवन है homogeneous linear equations का, और हमें इस सिस्टम में इस x1, x2 और x3 की वैल्यू चाहिए। तो इसके लिए हम सबसे पहले कोएफिशिएंट मैट्रिक्स को बनाएंगे और हमारे पास कोएफिशिएंट मैट्रिक्स जो होगा उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे मैट्रिक्स ए से, और ये मैट्रिक्स बराबर है इसी सिस्टम के कोएफिशिएंट्स का। हमारे पास x1 के पास थ्री है तो थ्री, एक्स टू के पास माइनस फोर है तो माइनस फोर, एक्स थ्री के पास टू है तो टू, इसी तरह minus nine, twelve, minus six, minus six, eight और ये माइनस फोर। और अभी हम इसी मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करेंगे और हम डिटर्मिनेंट के आंसर से पता लगा सकते हैं कि आया ये सिस्टम इस, कि आया इस सिस्टम का हमारे पास कोई सोल्यूशन होगा या नहीं। तो हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए इसी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट के बराबर होगा और अभी हम इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करेंगे by row one, expand by row number one. हमारे पास रो वन में सबसे पहले थ्री मौजूद है तो हम लिखेंगे थ्री को इंटू डिटर्मिनेंट ऑफ, हमारे पास थ्री रो वन और कॉलम वन में मौजूद है तो हम रो वन और कॉलम वन को इग्नोर करेंगे, बाकी हमारे पास ये चार आ जाएंगे, ट्वेल्व माइनस सिक्स एट और ये माइनस फोर। फिर हमारे पास दूसरा डिजिट रो वन में माइनस फोर है और माइनस फोर के साथ हम हम एक और माइनस का साइन देंगे क्योंकि सेकंड डिजिट के पास हमेशा एक माइनस का साइन आना चाहिए। और चूंकि माइनस फोर रो वन और कॉलम टू में है तो हम रो वन और कॉलम टू को इग्नोर करेंगे, बाकी हमारे पास माइनस नाइन माइनस सिक्स, यहाँ से माइनस सिक्स और ये माइनस फोर आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास तीसरा टर्म रो वन में टू है तो प्लस टू इंटू, चूँकि टू रो वन और कॉलम थ्री में मौजूद है तो हम रो वन और कॉलम थ्री को इग्नोर करेंगे, बाकी हमारे पास माइनस नाइन ट्वेल्व माइनस सिक्स और आठ आ जाएगा, is equal to three into twelve into minus four हमारे पास माइनस फोर्टी एट, फिर दरमियान में माइनस का साइन, एट इंटू सिक्स हमारे पास माइनस फोर्टी एट आ जाएगा, क्योंकि plus eight into minus six हमारे पास माइनस फोर्टी एट आ जाएगा। यहाँ पर minus into minus plus four होगा इंटू नाइन फोर ज़ा हमारे पास थर्टी सिक्स और ये होगा प्लस थर्टी सिक्स क्योंकि माइनस इंटू माइनस प्लस का साइन और और दरमियान में आ जाएगा माइनस का साइन, यहाँ पर minus six into minus six का आंसर प्लस थर्टी सिक्स आ जाएगा।
फिर plus two into minus nine eight ज़ा हमारे पास माइनस सेवेंटी टू, फिर दरमियान में माइनस का साइन, माइनस सिक्स ट्वेल्व ज़ा, इसका आंसर भी हमारे पास माइनस सेवेंटी टू आ जाएगा। Is equal to three into यहाँ पर minus forty eight, minus into minus plus forty eight, फिर plus four into thirty six, minus into plus minus thirty six, plus two into यहाँ पर माइनस सेवेंटी टू, यहाँ पर minus into minus plus seventy two is equal to three into minus forty eight plus forty eight का आंसर ज़ीरो, फिर plus four into thirty six minus thirty six का आंसर ज़ीरो, फिर plus two into minus seventy two plus seventy two का आंसर ज़ीरो। तो three into zero zero, four into zero zero, two into zero zero आ जाएगा और zero plus zero plus zero answer आ जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ से हमने फाइंड आउट कर लिया है कि डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स ए बराबर है ज़ीरो के। तो हम ये कह सकते हैं कि सिंस हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर है ज़ीरो के, so so the system has no solutions. तो हमारे पास इस सिस्टम का कोई सोल्यूशन नहीं होगा क्योंकि हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स ए बराबर है ज़ीरो के। अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स ए किसी वेक्टर के बराबर आ जाता तो हम ये कह सकते थे कि हमारे पास इस सिस्टम का कोई सोल्यूशन है और उसको हम फाइंड आउट करते।